Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट खबर, काफ़ी बड़ी खबर। यहाँ पे मात्र पाँच रुपए का ये SHARE है, GOOGLE खरीदेगा इसमें बड़ा हिस्सा। बड़ी DEAL की बात सामने निकल के आ रही है। अभी आपने देखा कि रिलायंस जियो में किस तरीके से फेसबुक का नाम सामने आया, भारती एयरटेल ने भी अपना हिस्सा बेचा, लेकिन अब GOOGLE आगे आ रहा है। जरा सोचिए कि ये बड़ी बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनी इंडिया में किस तरीके से आना चाहती है, किस तरीके से यहाँ पे हिस्सा खरीद रही है अलग अलग शेयर्स में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि आप बहुत सारी चीजें मिस कर रहे हो अगर आप सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो। देखिए निफ्टी का जबरदस्त आंकड़ा, फेडरल बैंक के रिजल्ट आ चुका है, वो हमने आपको बताया। उसके अलावा रिलायंस इंडस्ट्रीज में माइक्रोसॉफ्ट की भागीदारी और मुथूट फाइनेंस की डिटेल, किस तरीके से टाटा कंज्यूमर के हमने बारे में आपको बताया। तो ये सारी चीजें आप मिस कर रहे हो, इसलिए जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और ज्वाइन बटन पर क्लिक कीजिए, क्योंकि हमारा मानना है कि भाई एक एक रिटेल इन्वेस्टर की अपनी सोच होनी चाहिए शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करने के लिए। ये नहीं कि वो टिप पे काम करे, ये नहीं कि वो खाली न्यूज़ पे काम करे। तो technical analysis की पूरी सीरीज उसके लिए बनी पड़ी है। बस ये वीडियोज आप देखिए, समझिए, प्रैक्टिस और रिव्यूज, यही इंपॉर्टेंट पार्ट है। बहुत सारे मेंबर्स ऑलरेडी जुड़े हुए हैं और वही ऐसा नहीं कि कोई लाखों रुपए का कोर्स है, ये सिंपल आपको बस ये है कि एक बैरियर रखा गया ताकि आप यहाँ पे ज्वाइन करने के लर्निंग के इच्छुक हो, और जो लर्निंग के इच्छुक है उनके लिए कोई बैरियर नहीं है, वो इसको ज्वाइन कर रहे हैं। अब मैं आपको सीधे लेके चलता हूँ, यहाँ पे जो बड़ी खबर निकल के आ रही है उसके बारे में बात करते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे Vodafone Idea लिमिटेड की। आपने देखा होगा टेलीकॉम सेक्टर में किस तरीके से बड़ी बड़ी डील सामने निकल के आ रही है। एक बिलियन डॉलर की डील भारती एयरटेल, उसके उससे पहले रिलायंस जियो के तो भाई बड़ी बड़ी डील, उसमें तो फेसबुक आ गया, माइक्रोसॉफ्ट आ गया, उसने तो कई बिलियन डॉलर उठा लिए हैं। लेकिन Vodafone Idea बच गया। भाई पैसा देना है, पैसा तो देना ही है, किसको पैसा दे, कौन आगे आएगा। सोलह हजार करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, पांच रुपए का SHARE है, लेकिन अब जो आगे आया है उसका नाम है GOOGLE। GOOGLE भाई साहब आगे आए हैं और GOOGLE आपको पता है कितनी बड़ी कंपनी GOOGLE है। Google eyes stake in Vodafone Idea, ये रिपोर्ट्स का कहना है जो मैं अभी रिपोर्ट पढ़ के बता रहा हूं। देखिए बिजनेस टाइम्स की, बिजनेस स्टैंडर्ड की रिपोर्ट है। Google eyes 5% stake in Vodafone Idea, multiple India investment report. ये देखिए एनालिस्ट से कि ये डील जो है वो जो अभी Vodafone Idea को 53,000 करोड़ एजीआर यानी कि एडजस्टेड ग्रॉस रेवेन्यू जो पैसा देना है जिसके लिए टेलीकॉम कंपनी को आ, तो कैसे देंगे पैसा, तो पैसा देने के देना पड़ेगा, तो भाई अपना स्टेक बेचना पड़ेगा। और GOOGL आगे आ रहा, बहुत ही जबरदस्त बात। Global technology giant Google is in talk to buy 5% stake in Vodafone Idea Limited, a company owned by Vodafone PLC of UK and Aditya Birla Group. सबसे पहले आपने देखा कि किस तरीके से टेलीकॉम मार्केट में एक टाइम पे ऐसा लग गया भाई सर्वाइव होना मुश्किल है, लेकिन अब बड़ी बड़ी डील्स ये सामने निकल के आ रही है। और यहाँ पे अब देखिए Vodafone Idea मर्ज होके एक हो चुका है, क्योंकि इन्हें पता था भाई अकेले तो लड़ नहीं सकते, क्योंकि यहाँ पे रिलायंस जियो जब आया मार्केट में सब कुछ फ्री बांट दिया उसने, फ्री बांट दिया तो फिर क्या थी, था। और लेकिन अब ये देखिए कितना फाइव परसेंट का स्टेक गूगल लेके आया। अब देखते हैं, देखिए the Financial Times reported on Thursday that Google parent company Alphabet, Google की पेरेंट कंपनी अगर आप देखोगे नैस्डैक में लिस्टेड Alphabet, तो ये Alphabet जो है, अब ये सारे सारे टेलीकॉम कंपनीज को आप देखिए किस तरीके से गूगल की पेरेंट कंपनी Alphabet यहाँ पे आगे आई है, रिलायंस के लिए फेसबुक आगे आई है, और आपने एयरटेल की डिटेल तो आपने देख ही ली। तो Vodafone Idea के लिए काफ़ी अच्छी खबर है, क्योंकि पैसे का जुगाड़ करना और इतनी बड़ी कंपनी को लूपिन करना, मतलब इंडिया के अंदर तो नाम ही काफ़ी है। जब आएगी बात होगी कि Vodafone Idea में पाँच परसेंट स्टेक गूगल का है, तो और भी इन्वेस्टर आगे आने वाले टाइम पर रेडी होंगे। और इसके अलावा जिस तरीके से आपने देखा कि जियो की तरफ कौन जा रहा है, जियो की तरफ माइक्रोसॉफ्ट जा रहा है, और आने वाले टाइम पे जिस तरीके से मैं देख पा रहा हूँ, जो फ्यूचर मुझे दिख रहा है, ये माइक्रोसॉफ्ट, गूगल और कभी अभी कुछ ऐसा लगता है कि अमेजॉन भी कहीं ना कहीं यहाँ पे टेलीकॉम जो मतलब पूरा का पूरा टेक्नोलॉजी वाला प्लेटफॉर्म ये बन रहा है, वहाँ पे अमेजॉन भी कहीं ना कहीं आगे आने की सोचेगा। अमेजॉन का भी नाम आएगा, देखिए कभी अभी अमेजॉन फ्लिपकार्ट के यहाँ पे आया है, लेकिन देखते हैं क्या होता है। फिलहाल मैं जो Vodafone Idea की बात कर रहा हूँ, ये बहुत ही अच्छी बात है। A spokesperson of Aditya Birla group headquartered in Mumbai declined to comment. अभी कोई कमेंट, ऑफिशियल कमेंट कंपनी की तरफ से नहीं आया है, इस चीज को ध्यान दें, क्योंकि ये क्लियर कट लिखा है कि spokesperson from Aditya Birla group headquartered in Mumbai declined to comment. अब जब कंपनी ऑफिशियली अपने उसमें रिपोर्ट ये देगी, उसके बाद ये क्लियर हो जाए हो पाएगा कि हाँ भाई वो जो है गूगल आगे आ रहा है Investment के लिए। फिलहाल देखिए वोडाफोन की हालत ख़राब है, आप देख सकते हो वोडाफोन की हालत ख़राब है, और मार्केट की वैल्यूएशन आपने देखी कि कितनी रह गई है, सोलह हज़ार करोड़ की मार्केट की वैल्यूएशन रह गई है। चलिए पाँच परसेंट आप इसका लगा भी दो तो कितना करोड़ होता, तो गूगल के लिए तो कुछ नहीं है। गूगल तो अपने आप में इतनी बड़ी कंपनी है और उसके लिए पाँच परसेंट के लिए कुछ भी पैसा यहाँ पर नहीं, बल्कि ये पूरे Vodafone Idea को भी खरीद सकता है अगर ऐसी बात हुई तो। बट यहाँ पे धीरे धीरे करके ये इंपॉर्टेंट बात है कि फेसबुक, माइक्रोसॉफ्ट, गूगल और साथ के साथ अमेजॉन भी जिस तरीके से धीरे धीरे करके सारी चीज़ें मतलब कि पूरे के पूरे इंडियन मार्केट में कितना पोटेंशियल है इस चीज़ को रियलाइज़ कर रहे हैं और यहाँ पे इन्वेस्ट कर रहे हैं। ये पूरी Investment ही है और इन्वेस्ट कर रहे हैं यहाँ पर। फिलहाल अगर आप देखो Vodafone Idea की जो हालत है, पाँच रुपये पिछहत्तर पैसे का करंट प्राइस है, लेकिन अब ये न्यूज़ आई है तो कल की डेट में देखना तबाही, आज की डेट में पच्चीस परसेंट की डिलीवरी देखने को मिली है। और अगर एक बार Vodafone Idea अपनी तरफ से कंफर्म कर दे कि हाँ भाई गूगल खरीद रहा है पाँच परसेंट स्टेक, तो ये देखिए पाँच रुपये का SHARE आपको दस रुपये में दिखेगा कुछ ही दिनों में। ये परसेंटेज फिर आप देखोगे अरे ये कितने नीचे गया, कुछ नहीं है। टेक्निकल के बेसिस पर अगर आप देखोगे तो Vodafone Idea में कुछ रहा ही नहीं गया, कुछ रह ही नहीं गया। देखिए अभी फेडरल बैंक का रिजल्ट आया है, उसके बारे में भी हमने बात करी फेडरल बैंक के बारे में, और बढ़िया रिजल्ट आया मैं कहूँगा। ये देखिए बिल्कुल बॉटम पे, मंथली पे कुछ भी नहीं है देखने को, डेली पे कुछ भी नहीं, वीकली पे कुछ भी नहीं है देखने को, लेकिन डेली पे देखते हैं कि कहाँ से उठ के आया है। अगर आप देखोगे Vodafone Idea का SHARE दो रुपये तीस पैसे के लेवल तक चला गया था और ये पंद्रह नवंबर की बात है। तेजी देखने को मिली थी, वापस आठ नौ रुपए के आसपास गया, फिर से नीचे आया और अभी रिसेंट लोज जो इसके हैं वो है तीन रुपए के आसपास, तीन रुपए के आसपास फिर से तेजी देखने को मिली। अभी तेजी है और फिर कभी डाउन कभी अप तो लगा रहेगा। अगर आवरली में देखूं अभी जो सिचुएशन बनी हुई है, ये देखिए किस तरीके से इसमें ट्रेडिंग चल रही है। आप आवरली टाइम फ्रेम पे देख सकते हो कि अप्रैल में तीन रुपए से ऑलमोस्ट छह रुपए तक डबल हो चुका है पैसा। आप कहोगे डबल, ये आप देखिए अप्रैल एक और ये आपकी पूरे के पूरे मई, दो महीने के अंदर, दो महीने के अंदर आपके पैसे को डबल कर चुका है Vodafone Idea का SHARE. आपको यकीन नहीं है तो आप देख लीजिए दो महीने के अंदर आपके पैसे को डबल कर चुका है। और अब जो है वो बड़ी खबर निकल के आ रही है। और ये बड़ी खबर किस चीज़ की है? ये बड़ी खबर है GOOGLE के पेमेंट की। और उम्मीद करता हूँ आपको समझ में जरूर आएगा कि किस तरीके से यहाँ पे Vodafone Idea जो है अपने पैसे जो है क्या कहते हैं का एजीआर के, के पैसे जो डेट है उसको पे करने के लिए आगे आ रहा है। और इसके अलावा अगर आप Vodafone Idea को देखोगे, देखिए कितना डेट है, 99,000 करोड़ का डेट। इस चीज को देखें, अभी आप देखोगे एयरटेल के अंदर कितना डेट है, डेढ़ लाख करोड़ का डेट। प्रमोटर होल्डिंग कुछ भी गिरवी नहीं रखी हुई है, ये अच्छी बात है, 72% की प्रमोटर होल्डिंग है, लेकिन बाकी सारी चीजें नेगेटिव है Vodafone Idea की। यही नहीं, मैं आपको प्रॉफिटेबिलिटी भी दिखाने की कोशिश करूंगा ताकि आप समझो किस तरीके से Vodafone Idea यहाँ पे ऑपरेट कर रहा है। रिवेन्यू स्टार्टिंग में बढ़ता गया और अभी भी आपको दिख रहा होगा कि बीच में कम जरूर हुआ था सत्रह में, अठारह उन्नीस बीस में रिवेन्यू बढ़ता हुआ आपको दिख रहा होगा। प्रॉफिटेबिलिटी अगर आप देखो 2017, 2018, 2019 पिछले चार फाइनेंशियल ईयर में बड़े बड़े लॉसेस स्टार्ट हुआ 800 करोड़ 900 करोड़ से लॉस, फिर 6000 करोड़ हुआ, फिर तीन गुना होके किस तरीके से देखिए अट्ठारह हजार करोड़, फिर और चार गुना होके देखिए फिफ्टी सिक्स थाउजेंड करोड़। तो लॉसेस अगर आप देखोगे तो बहुत ही बड़े बड़े लॉसेस इनके सामने हैं। और यहाँ पे तो जो बात थी, ये जो फिफ्टी थ्री थाउजेंड करोड़ की हम बात कर रहे थे वो एडजस्टेड ग्रॉस रेवेन्यू है जो इनको देना है। कई सारी चीजें हैं, देखिए टेलीकॉम में अभी बहुत खतरनाक चीजें जो स्पेक्ट्रम एंड ऑल से रिलेटेड चीजें हैं। और अब बात करते हैं, देखिए अगर कंपैरिजन किया जाए Vodafone Idea के मार्केट वैल्यूएशन का और वो रिलायंस जियो, रिलायंस जियो खाली टेलीकॉम में ही नहीं, रिलायंस जियो ने तो बहुत ही ज़बरदस्त काम स्टार्ट कर दिया। वो रिलायंस जियो, जियो टीवी, जियो का फाइबर, जियो का प्लेटफॉर्म्स किस तरीके से देखिए, जियो मार्ट, मतलब पूरा का पूरा जियो मनी, अलग अलग सेगमेंट्स में वो ऑपरेट कर रहा है। पूरा का पूरा डिजिटल, रिलायंस का डिजिटल सेगमेंट जो है वो जियो के अंदर आ रहा है। और 65 बिलियन डॉलर की रिलायंस जियो की वैल्यूएशन है। और साथ के साथ Vodafone Idea की कितनी वैल्यूएशन है आप देख लीजिए कितनी वैल्यूएशन है, उसके कंपैरिजन में कहीं नहीं स्टैंड करता है। लेकिन बात है जब पैसा देने की, उधार देने की जो सरकार को एडजस्टेड ग्रॉस रेवेन्यू देना है वो तो बहुत मोटा अमाउंट देना है, 53,000 करोड़ का अमाउंट देना है Vodafone Idea को। चलिए, ये आपने ओवरऑल अपडेट देखा किस तरीके से हमने यहाँ पे तीन स्टॉक्स की बात करी। इस चीज़ को ध्यान रखें कि ये उधार जो है वो खाली Vodafone Idea के ऊपर ही नहीं है, ये जो है एयरटेल के ऊपर भी है और रिलायंस इंडस्ट्रीज के ऊपर तो तीन लाख करोड़ का डेट है। तो हर कंपनी अपना डेट, अपना उधार चुकाने की कोशिश कर रही है और उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को SHARE जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं करता तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। साथ में technical analysis भी एक रिटेल इन्वेस्टर के लिए बहुत बड़ा हथियार होता है, तो इस हथियार को आप भी सीख सकते हो। देखिए पूरी डिटेल्ड में एनालिसिस साथ के साथ प्रैक्टिसेस आपको करवाई जाती है, तो आप भी ज्वाइन कर सकते हो। ज्वाइन बटन पर क्लिक करके पूरा क्या ट्रेंड रिवर्सल, क्या टाइम फ्रेम्स, किस तरीके से मूविंग एवरेज का यूज करना, रिवर्सल सिग्नल्स आपको कम मिलेंगे, ये सारी चीजें ही इसमें बताई गई है। वाइंड अप करता हूँ, वीडियो को SHARE कीजिए, लाइक कीजिए। Thank you, thank you for watching the video.